Hello everyone, welcome to Educare. Educare current affairs में आज हम पढ़ेंगे एट्थ ऑफ July के current affairs. टोटल मैंने 22 न्यूज़ को कवर किया है और ये सारे आपके banking exams के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, सारी के सारे क्वेश्चंस। और अगर आपको इनकी पीडीएफ चाहिए, जैसे कि Daily current affairs की Monthly, वीकली, हर प्रकार की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दिया गया Telegram channel का, जहाँ पर Educare current affairs में आप देखेंगे सैंतीस से भी ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, वहाँ पर आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ से ले सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज की फर्स्ट न्यूज़ की तरफ। आज की फर्स्ट न्यूज़ है Prime Minister Narendra Modi inaugurates Digital India Week 2022 in Gandhinagar Gujarat. Venue important बनेगा कि कहाँ पर ये होस्ट हुआ डिजिटल इंडिया वीक, तो आंसर होगा गांधीनगर गुजरात में। नाम में ही छिपा इसका काम, ऑब्वियसली डिजिटली, डिजिटल चीज़ों को बढ़ाना, डिजिटली चीज़ों को बढ़ाना इंडिया में, यानी सिंपल है, इंडिया को डिजिटली ट्रांसफॉर्म करना इस, इस वीक का मकसद था। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, इंपॉर्टेंट ये है कि इस चीज़ को, इस वीक को इनोग्रेट किया गया था Ministry of Electronics and Information Technology के द्वारा, जिसे हेड किया जाता है अश्विनी वैष्णव के द्वारा। अश्विनी वैष्णव के द्वारा इसे हेड किया जाता था, किया जाता है इस Ministry of Electronics and Information Technology को, और इसी ने इस ए, वीक को इनोग्रेट किया था और इसमें मोदी जी ने यानी ऑर्गेनाइज करवाया था और मोदी जी ने इसे इनोग्रेट किया था। दो चीज़ें इंपॉर्टेंट होगी। अगली इंपॉर्टेंट बनेगी इसकी थीम। इसकी थीम है catalysing new India techade. Catalysing new India techade. Techade का मतलब होता है जैसे डिकेड होता है वैसे टेकेड हो गया, तो उसी से रिलेट करके बनाया गया वर्ड है कैटलाइजिंग न्यू इंडियाज टेकेड। ये इंपॉर्टेंट थीम बनेगी। इसी के दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कुछ चीज़ें लॉन्च की है, वो आपको सिर्फ उनका नाम याद रखना है। एक तो है डिजिटल इंडिया भाषिनी यानी भाषा धन, ये लॉन्च किया गया है ताकि वर्नाकुलर लैंग्वेजेस को बढ़ावा दिया जा सके, यानी हर किसी को इंटरनेट एक्सेस हो अपनी लैंग्वेज के अनुसार, ये पर्पज़ है एक तो। दूसरा है डिजिटल इंडिया जेनेसिस, इसका भी पर्पज़ यही है डिजिटल इकोनॉमी की ओर बढ़ाना। अगला है माई स्कीम। माई स्कीम का पर्पज़ है कि जितने भी स्कीम्स है उनको एक जगह लाना, जितने भी लोगों के वेलफेयर के लिए स्कीम्स है उनको एक जगह लाना, ये माई स्कीम का पर्पज़ है। अगली और लास्ट है ई बुक। ई बुक लॉन्च की गई जिसका नाम है कैटलाइजिंग न्यू इंडिया टेकेड, यानी थीम के ऊपर ही इसका नाम है, बुक का नाम भी थीम के अनुसार ही रखा गया है। तो याद रखिए सारी चीज़ें डिजिटल इंडिया वीक, क्योंकि मोदी जी ने इनोग्रेट किया है ना, इसलिए इंपॉर्टेंट बनता है ये सारी चीज़ें। अगली न्यूज़ है Prime Minister Narendra Modi, Prime Minister Narendra Modi ए यानी इनोग्रेट किए एक bronze statue of the freedom fighter Alluri Sitaraman Raju. Alluri Sitarama Raju, इनका एक स्टैचू इनोग्रेट किया गया, ब्रॉन्ज स्टैचू, और इनोग्रेट किसने किया? पीएम मोदी ने। अब ये अल्लूरी सीतारामा राजू कौन है? ये एक फ्रीडम फाइटर है फ्रॉम द आंध्र प्रदेश, और इनकी जो स्टैचू बनाई गई है वो 30 फीट लंबी है, 30 फीट की हाइट की ये ब्रॉन्ज स्टैचू है, और इसे इनोग्रेट किया गया है भीमावरम सिटी में। भीमावरम सिटी ये आंध्र प्रदेश में ही है, और गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के उप-, की उपलब्धि में, उनकी प्रेजेंस में ये इनोग्रेट किया गया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा, और ये इनकी वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य पर इनोग्रेट किया गया है। अल्लूरी सीतारामा राजू की वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी के उपलक्ष्य पर ये इनोग्रेट किया गया, जिनका जन्म हुआ था fourth of July nineteen eighteen ninety seven और fourth of July nine, 2022 को इनको 125 ईयर्स हो जाते हैं। तो याद रखिए फोर्थ जुलाई को इनका बर्थडे है अल्लूरी सीतारामा राजू का। और अल्लूरी सीतारामा राजू को उनको एक नाम दिया जाता था उस समय, लोकल्स उन्हें बोले जाते हैं और अभी बोलते ही हैं। उनका नाम रख, उनका नाम है मनियम वीरुडू। मनियम वीरुडू का मतलब होता है hero of the jungles, hero of the jungles. तो इनका ये निकनेम आप कह सकते हैं, ये याद रख लीजिए, मनियम वीरुडू। अगली न्यूज है Odisha top the list of first edition national food security ranking. National food security ranking release की गई और ये फर्स्ट ऑफ काइंड रैंकिंग है और इस रैंकिंग का पूरा नाम है state ranking index for national food security act N F S A twenty twenty two. इस नेशनल फूड सिक्योरिटी रैंकिंग का जो रैंकिंग रिलीज़ करने का पर्पज़ है कि जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत जो सिस्टम आता है, यानी फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम आता है, उसके बेस्ट इम्प्लीमेंटेशन और लोगों के वेलफेयर इन, यानी जो राशन प्रोवाइड करवाते हैं इससे रिलेटेड जो बेस्ट इम्प्लीमेंटेशन या बेस्ट वेलफेयर जो काम कर रहा है, जो स्टेट काम कर रहा है, उसके रिगार्डिंग ये रैंकिंग रिलीज़ की गई है। तो ये रिलीज़ की गई है पीयूष गोयल के द्वारा, जो कि कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर है, कंज्यूमर मिनिस्टर है, इन्हीं के द्वारा इसे लॉन्च किया गया। तो अब इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट बनेगा इस रैंकिंग में? इस रैंकिंग में टॉप किसने किया है? टॉप किया है जनरल कैटेगरी में बात करें, यानी लार्ज स्टेट और बाकी के जितने भी स्टेट्स है उसमें अगर बात करें तो ओडिशा ने इसे टॉप किया है, फॉलोड बाय उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश। लेकिन अगर हम नॉर्थ ईस्टर्न और हिमालयन रीजन के स्टेट्स की बात करें तो इसमें टॉप किया है त्रिपुरा ने। त्रिपुरा ने इसमें टॉप किया है, followed by Himachal Pradesh and Sikkim. अगर यूटीज़ की बात करें तो यूटीज़ में टॉप किया है दादर नागर, दादर नागर हवेली एंड दमन दीव, दोनों एक ही है, एक ही यूटी, इनको मर्ज कर दिया गया है। तो यूटीज़ में इसने टॉप किया है और बॉटम में आया है गोवा। बॉटम में कौन है? गोवा है। और नॉर्थ ईस्टर्न हिमालय रीजन में लद्दाख टॉप पर है। तो ये सारे नाम आप याद रखिए, फर्स्ट रैंकिंग है, इंपॉर्टेंट रैंकिंग है, कोई सा भी पूछा जा सकता है। पूछा जा सकता है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में किसने टॉप किया, पूछा जा सकता है जनरल कैटेगरी में किसने टॉप किया और यूटी में किसने टॉप किया। बॉटम का भी याद रख लीजिए। नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट जो कि 2013 में एनेक्ट किया गया था, जिसका पर्पज़ है food security best practices followed in the food system, इनको फॉलो करना, इनको इम्प्लीमेंट करना, crop diversification reform in public distribution system, public distribution system में नए नए इनिशिएटिव्स लाना और storage sector, food security, food का स्टोरेज से रिलेटेड ये देखता है। तो ये याद रखिए नेशनल फूड सिक्योरिटी रैंकिंग। अगले news, Rajasthan government set to introduce India's first right to health bill 2022। Right to health bill का मतलब है हर किसी को अपने स्वास्थ्य का अधिकार है। अगर किसी प्रकार की कोई इलाज की आवश्यकता है, अगर मैं अफोर्ड नहीं कर सकता तो गवर्नमेंट उसे पर ये कह सकते हैं कि सब्सिडी प्रोवाइड कराएगी, उसे हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करवाएगी। तो इसी के रिगार्डिंग राजस्थान गवर्नमेंट पहले से भी एक स्कीम ला रखी है जिसका नाम है मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। इंपॉर्टेंट योजना है ये, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसमें 10 लाख रुपए तक का ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। 10 लाख रुपए तक का ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाया जाता है। और इसी के लाइनअप में है राइट टू हेल्थ बिल 2022, जिसका मकसद है कि ऑब्वियसली हर किसी को अगर अफोर्डेबल प्राइजेज में उसे हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड करवाना, और ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है राजस्थान। डायरेक्ट क्वेश्चन एक नंबर का याद रखिए। कलराज मिश्र राजस्थान के गवर्नर है और अशोक गहलोत चीफ मिनिस्टर है। अगली news, Uttar Pradesh became the first state to integrate O one district one product mart with open network open network digital commerce. Open network digital platform ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, इससे रिलेटेड एक नंबर का क्वेश्चन जरूर जरूर देखने को मिलेगा आपके आने वाले banking exams में, तो ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसमें क्या है कि open network open network digital commerce, जिसका पर्पज़ है कि हर छोटे शॉप्स वाले को, हर किसी को ऑनलाइन जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है इस पर लाना इसका मुख्य उद्देश्य है। अब इसी को देखते हुए उत्तर प्रदेश ने अपने जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स है उसके जितने भी प्रोडक्ट्स है, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स के जितने भी प्रोडक्ट्स है और उसका एक मार्ट है, उसका एक ग्रुप है, उनको O N D C platform पर लाने के लिए यूपी ने रिसेंटली ओ एन डी सी के साथ इंटीग्रेट किया है। तो याद रखिए यूपी ने अपने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट्स को सभी को ओ एन डी सी में लाने के लिए ये डील की है, इतना याद रखिए। और open network open network digital जो ई कॉमर्स है वह ministry of commerce and industry के अंतर्गत आता है। Ministry of commerce and industry जो हेड किया जाता है पीयूष गोयल के द्वारा। इसे लॉन्च किया गया था दिसंबर 2021 में, यानी ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, लेटेस्ट है। और open network sorry one district one product ये इसकी ministry of food processing and industry के अंतर्गत आता है, जिसे हेड किया जाता है श्री पुरुषोत्तम कुमार पारस के द्वारा। श्री पुरुषोत्तम कुमार पारस के द्वारा इसे हेड किया जाता है और इसे लॉन्च किया गया था 2008 में। तो याद रखिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट कब लॉन्च किया गया था? 2008 में। अगली जी मिनिस्ट्री माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री, अभी आपको अगर अपडेट आपको पता है तो नए माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर आ गए हैं, जो मुख्तार मुख्तार नकवी थे, उनकी जगह स्मृति ईरानी को एडिशनल चार्ज दे दिया गया है माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री का। तो minority affairs ministry inaugurated the fifth global film tourism conclave in Mumbai. Film tourism conclave यानी टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए ये कॉन्क्लेव होस्ट हुआ था और इसे होस्ट किसने किया था, इसे इनॉग्रेट किसने किया था? माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री ने इसे इनॉग्रेट किया था। लेकिन इसकी जो थीम है unleashing the power of cinematic tourism, इस सिनेमेटिक टूरिज्म से ये जो थीम है unleashing the power of cinematic tourism, इस टूरिज्म थीम को लॉन्च किया है ministry of tourism and ministry of information and broadcasting के द्वारा। इन दो मिनिस्ट्रीज के द्वारा ये थीम लॉन्च की गई थी, लेकिन इसे इनॉग्रेट किया है माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री के द्वारा। और कहाँ पर? मुंबई में। मुंबई में किस जगह है? नव होटल मुंबई, जुहू बीच में, जुहू बीच में।
अगला न्यूज है agriculture minister inaugurates Dimapur honey testing laboratory in Nagaland. Nagaland में दीमापुर हनी टेस्टिंग लेबोरेटरी, इस लेबोरेटरी का मकसद सिंपल इतना है, हनी की बेस्ट टेस्टिंग की जा सके। हनी की टेस्टिंग करने के लिए ये लेबोरेटरी लॉन्च की गई है। तो एक नंबर का प्रश्न है एग्रीकल्चर मिनिस्टर जिसे हेड किया जाता है नरेंद्र सिंह तोमर के द्वारा, और इन्होंने ही इस हनी टेस्टिंग को नागालैंड में क्या किया है, इनोग्रेट किया है, याद रखिए। अगली न्यूज है Ernakulam dairy is set to become India's first fully solar power dairy plant. First fully solar power dairy plant of India's first. India's first इसलिए इंपॉर्टेंट बनेगा क्योंकि जो डेयरी फेडरेशन के अंतर्गत जो जितनी भी डेयरीज आती है उन डेयरीज कोई भी फुल्ली सोलर पावर्ड नहीं है, लेकिन पहली बन गई है एर्नाकुलम डेयरी जो फुल्ली पावर्ड है, और ये डेयरी प्लांट है, डेयरी प्लांट है जिसमें दो मेगावाट का सोलर इंस्टॉल किया गया है for the of the cost of 11.5 crore rupees and this plant is funded by National Dairy Development Board. National Dairy Development Board के द्वारा इसे फंड किया गया है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, Anand which is in Gujarat. ये गुजरात में स्थित है आनंद, और इसी के द्वारा फंड दिया गया है। अब एर्नाकुलम डेयरी कहाँ पर स्थित है? एर्नाकुलम से आपको समझ में आता है तो ये केरला में स्थित है और केरला गवर्नमेंट ने ये लॉन्च किया है और केरला, केरला की ही ये डेयरी है और केरला के Kerala cooperative milk, milk marketing federation के अंतर्गत आती है डेयरी प्लांट। और इस एर्नाकुलम डेयरी को वहाँ पर लोकल में बोला जाता है मिलमाज एर्नाकुलम डेयरी, मिल्मा, मिलमाज एर्नाकुलम डेयरी, ये भी आप नाम याद रखिए। Let's move to the next question. Here is the next question, affordability index for the first half of 2022। एक इंडेक्स रिलीज किया गया लेकिन ये फर्स्ट हाफ ऑफ 2022 का है, जनवरी टू जून। ये क्या कहता है ये अफोर्डेबिलिटी इंडेक्स? ये कहता है कि Ahmedabad is the most affordable housing market. अगर आपको घर लेना है तो सबसे बेस्ट, सबसे सस्ता आपको मिलेगा अहमदाबाद में। सबसे बेस्ट आपको अफोर्डेबल कहाँ मिलेगा? अहमदाबाद में आपको मिलेगा। ये पूरे इंडिया के हिसाब से नहीं बताया गया है कि पूरे इंडिया में आपको सबसे सस्ता यहाँ मिलेगा। ये टॉप एट सिटीज़ को इंक्लूड किया गया है लिस्ट में, सिर्फ आठ सिटीज़ में बताया है, सिर्फ ज़्यादा सिटीज़ को इसको इंक्लूड नहीं किया गया है। इसमें सिर्फ आठ सिटीज़ को इंक्लूड किया गया है, जिसमें नंबर वन पर अफोर्डेबिलिटी में अहमदाबाद आता है, उसके बाद पुणे, उसके बाद चेन्नई आता है। चेन्नई और पुणे दोनों ने एक ही रैंक लिस्ट ली है, दोनों सेम पोजीशन पर, दोनों को सेम रैंकिंग है, सेकंड पोजीशन। लेकिन अगर हम बात करें सबसे एक्सपेंसिव कहाँ पर है तो ये मुंबई में आपको देखने को मिलेगा। मुंबई के बाद फिर हैदराबाद, दिल्ली एंड बेंगलुरु, याद रखिए। अगली न्यूज़ है South Indian Bank. South Indian Bank partners with Kerala's forest and wildlife department for the digital payment collection. Tourism sector है ये, जो टूरिज्म सेक्टर से रिलेटेड न्यूज़ है। साउथ इंडियन बैंक ने Kerala forest and wildlife department इसके साथ क्यों एमओयू साइन किया? क्योंकि ये अगर इसमें टूरिज्म से रिलेटेड जितने भी चीज़ें या फिर यहाँ के जितने भी डिपार्टमेंट्स है वहाँ पर अगर पेमेंट लिया जाता है, वहाँ पर अगर पेमेंट लिया जाता है तो वो कैश लिया जाता है या फिर अन्य सोर्स से लिया जाता है, लेकिन उसे डिजिटली यानी यूपीआई से, पॉइंट ऑफ सेल मशीन से, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से पेमेंट लेने के लिए साउथ इंडियन बैंक ने इस डिपार्टमेंट के साथ यानी केरला के forest and wildlife department के साथ एमओयू साइन किया है। अब इसमें क्या किया जाएगा, South Indian Bank 124 point of sale machine install करेगा इन द 36 फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स में। जितने भी 36 फॉरेस्ट डिपार्टमेंट्स है केरला में, वहाँ पर 124 point of sale machine install की जाएगी। एक तो ये किया जाएगा इसके द्वारा, बाकी यूपीआई और सारी चीज़ें ऐड की जाएगी। साउथ इंडियन बैंक की बात कर लेते हैं, इसका हेडक्वार्टर त्रिशूर केरला में ही है, ये केरला का ही एक बैंक है और इसकी टैगलाइन है experience next generation banking, experience next generation banking. अगली न्यूज़ है State Bank of India General Insurance launches cyber insurance cover for individual cyber voltage. इसका नाम याद रखिए, साइबर वोल्टेज। साइबर इंश्योरेंस से क्या आप समझते हैं? साइबर इंश्योरेंस से सिंपल मतलब यही है, अगर आपका कोई डेटा चोरी हो जाता है, साइबर क्राइम से आप यानी आप विक्टिम हो जाते हैं साइबर क्राइम के, तो आपका डेटा चोरी होने से जो आप लीगल कार्रवाई करेंगे, लीगल कार्रवाई करेंगे तो लीगल कार्रवाई में जितना आपका खर्च होगा वो है, आपको जितना मेंटल डिस्ट्रेस डिस्टर्बेंस होगा उससे रिलेटेड अगर आप किसी इलाज करवाते हैं उसका एक्सपेंसेस जो होगा वो कौन बर्न करेगा? इंश्योरेंस कंपनी बर्न करेगी। और वह कौन सी है? इस स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगर आप साइबर वोल्टेज के अंतर्गत आप इंश्योरेंस कवर करते हैं तो ये सिंपल इसका मतलब यही है कि साइबर क्राइम से रिलेटेड जितना भी आपका खर्चा होगा, लीगल खर्चा होगा, वह ये इंश्योरेंस कंपनी बर्न करेगी। प्लस साइकोलॉजिस्ट का जो खर्चा होगा वह भी कौन बर्न करेगी? State Bank of India General Insurance. अगर आप साइबर वोल्टेज को लेते हैं तो साइबर वोल्टेज आपको समझ आ गया होगा, साइबर क्राइम से रिलेटेड ये इंश्योरेंस प्लान है। बस इतना आप याद रखिए। तो financial losses arise due to the cyber risks and attacks. State State Bank of India General Insurance के M D and C E O, managing director and chief executive officer कौन है? परितोष परितोष त्रिपाठी, परितोष त्रिपाठी। अगली न्यूज है G R S A Garden Reach Ship Builders Engineering and Engineering and West Bengal. Garden Reach Ship Builders and Engineering का हेडक्वार्टर कहाँ पर? कोलकाता में है। और कोलकाता कहाँ पर? वेस्ट बंगाल में है। तो वेस्ट बंगाल ने ही अपने सिटी में, अपने कैपिटल सिटी में इस जी आर एस सी के साथ एम ओ यू साइन किया। और एम ओ यू क्यों साइन किया है? क्योंकि इसको बनवाना है electric ferries. West Bengal government चाहती है इलेक्ट्रिक फेरीज, और इलेक्ट्रिक फेरीज किससे बनवाएगी? जी आर एस सी से बनवाएगी। सिर्फ इतना आप याद रख लीजिए। अब जी आर एस सी क्या करेगा? डिजाइन करेगा और कंस्ट्रक्ट करेगा of the next generation environment friendly electric ferries, electric ferries. बस इतना याद रखना और कुछ खास आपको याद रखना नहीं है। जी आर एस सी की बात कर लेते हैं तो G R S C ministry of defence के अंतर्गत आती है, क्योंकि डिफेंस इक्विपमेंट्स बनाने का काम करती है जी आर एस सी, और इसका हेडक्वार्टर कोलकाता वेस्ट बंगाल में है। अगली news, Indian Coast Guard has commission 835 advanced high advanced light helicopter A L H M K third M K third squadron in Porbandar Gujarat. आप काफ़ी हर दूसरे तीसरे दिन न्यूज़ में आप डेली पढ़ रहे हैं कि A L H M thirty, A L H अलग अलग नंबर का टू थ्री ट्वेंटी फोर, कभी कुछ कभी कुछ। आपको एक पर्टिकुलर एक लिस्ट बना कर मैं दे दूंगा, और वेरी सुन मैं आपको लिस्ट बना के दूंगा, तो उसमें सारी मेंशन होगी कि इंडियन कोस्ट गार्ड की कौन सी ए एल एच एम के है, किसकी इंडियन नेवी की कौन सी, इंडियन आर्मी की कौन सी है, इंडियन कोस्ट के भी रिसेंटली जो न्यूज़ में थी वह कौन कौन सी है, सारी चीज़ें मैं एक जगह मेंशन कर दूंगा। ये सारी चीज़ें रटनी है और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं आपके पास। तो इतना नंबर के हिसाब से आप रट लीजिए, एट थर्टी फाइव काम किएगी पोरबंदर, क्योंकि नंबर चेंज होंगे और बाकी और कुछ खास चेंज होगा नहीं, तो नंबर आप याद रख लीजिए eight thirty five Porbandar Gujarat. Porbandar Gujarat में अभी तक four A L H inaugurate induct की गई है अब तक इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा, out of thirteen A L H M K thirty three पूरे इंडिया भर में। तो इसे बनाता कौन है? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बनाता है, जिसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। अगली न्यूज़ है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इंपॉर्टेंट तो क्या है, देखिए एक नंबर का क्वेश्चन मुझे लगता है इसमें पूछा जाएगा, क्योंकि recently prime minister Narendra Modi आपको जी सेवन समिट्स में गए थे। जी सेवन समिट जिसे दो हज़ार बाईस का एडिशन किसने होस्ट किया? जर्मनी ने होस्ट किया है। और जर्मनी में ही जो पांच कंट्रीज है वह नॉन परमानेंट कंट्रीज़ के रूप में इनवाइट की गई थी, जिसमें कौन कौन सी कंट्री है? एक तो अर्जेंटीना है, एक है अपनी सेनेगल है, दूसरा है दूसरी साउथ अफ्रीका, फिर इंडोनेशिया, और एक आता है इंडिया, इंडिया का इसमें नाम नहीं है, और फिर आता है इटली। इटली तो परमानेंट मेंबर, इटली नहीं इसमें। आ, कौन सी कंपनी, एक दो तीन हो गई ना, पाँच हो गई, ठीक है, इंडिया भी हो गया एक। तो इन इन five five non permanent countries को इनवाइट किया गया था। तो इसी के दौरान प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हर लीडर को एक गिफ्ट दिया है। तो ये सारे गिफ्ट्स इंडिया के हैं, इंडिया में ही कहीं ना कहीं पॉपुलर है, जैसे कि गुलाबी मीनाकारी, ब्रूच एंड कफलिंक, ये वाराणसी का है, वाराणसी यूपी का है, जो कि जी आई टैग्ड है। आपको ये मुझे नहीं लगता इतना इंपॉर्टेंट बनाया ये किसे गिफ्ट किया है, ये आप इतना याद मत रखिए, आप सिर्फ इनका यह याद रख लीजिए कौन सी इंडिया में किस जगह से बिलोंग करती है, क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि पीस ऑफ ब्लैक पोट्री कहाँ से बिलोंग करती है, तो निजामाबाद यूपी। मैक्सिमम आपको यूपी देखने को मिलेगा इसमें, यूपी में ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। बाकी एक कश्मीर से है, a hand handmade knot silk carpet, ये कश्मीर में देखने को मिलेगी। दूसरा छत्तीसगढ़ एक अलग है, यहाँ पर ए नंदी थीम्ड डोर का आर्ट पीस आपको देखने को मिलेगा। बाकी सब यूपी में आपको देखने को मिलेगी। आपको एक से दो बार देखना होगा कौन सी कहाँ पर है, थोड़ा बहुत देखना जरूरी है। अगली न्यूज़ है NATO, North Atlantic Treaty Organization, nation sign an accession protocol for Sweden and Finland. Simple ये मतलब, सिंपल मतलब इसका है कि नाटो अपना एक्सपांशन करने जा रहा है और इसमें स्वीडन और फिनलैंड को ऐड करने जा रहा है। किसी भी कंट्री को अगर नाटो में ऐड होना है तो उसकी जितनी भी थर्टी कंट्रीज मेंबर है उनका, उनकी सहमति होना आवश्यक है। तो अभी रिसेंटली क्या हुआ कि सभी कंट्रीज ने अपनी सहमति जता दी है कि स्वीडन और फिनलैंड को आप ऐड कर सकते हैं। तो वेरी सुन आप देखने को मिलेगा कि अभी आप देखेंगे कि इसे ऑफिशियली अभी तो अनाउंस किया गया नहीं है नाटो के द्वारा कि अब ये थर्टी से हम थर्टी टू हो गए हैं, अभी तक तो इतना अनाउंस नहीं किया है। सिर्फ इतनी न्यूज़ आई है कि अभी रिसेंटली सभी कंट्रीज़ ने साइन कर लिया है, अब आगे की प्रोसेस अभी पेंडिंग है। तो नाटो के सेक्रेटरी जनरल है जेंस स्टोल्टनबर्ग और इन्हीं के द्वारा, इन्हीं की मौजूदगी में सब कुछ हुआ है और इसका हेडक्वार्टर है ब्रसेल बेल्जियम में और यहीं पर यह साइन हुआ है। अगली न्यूज़ है Poland hosted eleventh World Urban Forum of United Nation. United Nation का ये फोरम है जिसका नाम है वर्ल्ड अर्बन फोरम और इसका इलेवेंथ एडिशन किसने होस्ट किया है? पोलैंड ने होस्ट किया है 2022 में। ये एक नंबर का पर्सन तो डायरेक्ट यही बनेगा। अब इसी के दौरान क्या हुआ कि इसी के दौरान India forum for nature based solution launch किया गया। इंडिया ने किसके साथ मिलकर? वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर, डब्ल्यू आर आई जिसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डी सी में है, इसी W R I World Resources Institute के साथ मिलकर इंडिया ने India forum for nature based solution launch किया है। ये आप एक चीज़ याद रख लीजिए, जिसका ऑब्वियसली मतलब है कि जो कुल मिला के एनवायरनमेंट फ्रेंडली चीज़ें, एनवायरनमेंट को प्रमोट करना, ज़्यादा से ज़्यादा नेचर को प्रमोट करना, बचाना नेचर को, ये सारी चीज़ें अहम है इसका। तो एन बी एस नाम याद रखिए। और ये लॉन्च किया गया था under the project of World R I, World Resources Institute, cities for forest initiative, जिसका मतलब है सिटीज़ यानी अर्बन सेक्टर में फॉरेस्ट को डेवलप करना या फिर हम कह सकते हैं कि ट्रीज़ को बढ़ावा देना। W U F World Urban Forum, जिसका पहली मीटिंग हुई थी नायरोबी केन्या में 2002 में। ये इंपॉर्टेंट नहीं बनेगी, आप याद रखिए अभी कहाँ पर होस्ट हुई है। अगली न्यूज़ है Ukrainian mathematician Mariana, Marina Vijakoska, Viazovska, Mariana Viazovska, Mariana Viazovska become second woman to win Fields Medal. Fields Medal दिया जाता है, आप मैथमेटिक्स से समझ सकते हैं कि मैथमेटिक्स में ही दिया जाता है। और इसे दिया किसके द्वारा जाता है फील्ड्स मेडल को? फील्ड्स मेडल दिया जाता है इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा। इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है फील्ड मेडल। और इस फील्ड मेडल का पूरा नाम है, इस फील्ड मेडल का पूरा नाम है international medal for outstanding discoveries in mathematics. देखिए अगर आपको पता हो तो, अगर आपको पता हो तो नोबेल प्राइज़ मैथमेटिक्स में नहीं दिया जाता, लेकिन मैथमेटिक्स का नोबेल प्राइज़ इसी अवार्ड को बोला जाता है फील्ड मेडल को। तो फील्ड मैथमेटिशियन का नोबेल प्राइज़ कौन सा है? फील्ड मेडल है, जिसका पूरा नाम है international medal for outstanding discoveries in mathematics. इसका हेडक्वार्टर यानी जो इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन है जिसने ये अवार्ड दिया है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बर्लिन जर्मनी में है। और ये अवार्ड जीतने वाली सेकंड महिला बन गई है मरियाना विजावोस्का। लेकिन पहली महिला कौन थी, बस इतना आप थोड़ा बहुत याद रख लीजिए, बाकी एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा कि पहली महिला कौन थी। ये थी मरियम्मा मिर्जाकोनी। मरियम्मा मिर्जाकोनी ये 2014 में इसे दिया गया था और ये ईरानियन मैथमेटिशियन थी जो कि पहली महिला बनी थी। और अब सेकंड महिला कौन बनी है? मरीना विजावोस्का। तो इनका नाम याद रखिए।
अगली न्यूज़ है रामदर्श राम रामदर्श मिश्रा। रामदर्श मिश्रा, ये देख सकते हैं आप, यही है रामदर्श मिश्रा और इनको दिया गया सरस्वती सम्मान 2021 का। 2021 का 2021 में तो नहीं दिया गया था due to Covid situation, but 2022 में ये अवार्ड दिया गया सरस्वती सम्मान 2021 रामदर्श मिश्रा को। और रामदर्श मिश्रा एक पोइट है, एक लिटरेचर है, प्रोफेसर है और इन्हें कोई अवार्ड दिया गया है। और इनकी एक पोएम कलेक्शन है जिसका नाम है मैं तो यही हूँ, मैं तो यही हूँ। इसी कलेक्शन, इसी पोएम कलेक्शन के लिए सरस्वती सम्मान अवार्ड दिया गया। इंपॉर्टेंट इसमें यह बनेगा कि सरस्वती सम्मान अवार्ड दिया किसके द्वारा जाता है, तो ये दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। के के बिरला फाउंडेशन हर साल सरस्वती सम्मान अवार्ड्स देता है और इस साल भी 2021 का दिया गया है रामदर्श मिश्रा को। और रामदर्श मिश्रा जिनका जन्म हुआ था डुमरी विलेज, डुमरी विलेज में हुआ था जो कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है। डुमरी विलेज जो कि गोरखपुर डिस्ट्रिक्ट में है और गोरखपुर ऑब्वियसली उत्तर प्रदेश में है, जो कि योगी आदित्यनाथ की क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है। और इसके लिए दिया जाता है 15 लाख रुपीज़ का तो कैश प्राइस दिया जाता है इस अवार्ड में, एक साइटेशन, एक प्लेक, ये अवार्ड दिया जाता है। सरस्वती सम्मान की स्थापना हुई थी 1991 में। 1991 में पहली बार सरस्वती सम्मान अवार्ड दिया गया था और ये दिया जाता है प्रेस्टिजियस लिटरेरी अवार्ड्स। ये एक प्रेस्टिजियस लिटरेरी अवार्ड है और लिटरेचर में ये अवार्ड दिया जाता है और ये दिया जाता है किसी भी इंडियन लैंग्वेज, किसी भी इंडियन लैंग्वेज में किसी भी इंडियन को दिया जाता है, इंडियन सिटीजन को किसी भी इंडियन लैंग्वेज में ये अवार्ड दिया जाता है। अगली न्यूज़ है Garmin limited appoints Indian, Indian triathlete Kaustubh Radkar, Kaustubh Radkar as a brand ambassador. Garmin limited एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, एक टेक्नोलॉजी कंपनी यूएस की, और इसी ने इंडियन ट्राई एथलीट को अपॉइंट किया है। कौन है ट्राई एथलीट? कौस्तुभ रडार। और कौस्तुभ रडार को अपॉइंट किया गया है गार्मिन लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर। तो इनका नाम याद रखिए और कुछ इंपॉर्टेंट बनेगा। और इन्होंने आयरन मैन ट्रायथॉन 30 बार कंप्लीट कर ली इन्होंने, 30 बार आयरन मैन ट्रायथॉन इन्होंने कंप्लीट की है और ऐसे करने वाले पहले इंडियन है ये। तो याद रखिए ये भी इंपॉर्टेंट बनेंगे और इनका अपॉइंटमेंट भी इंपॉर्टेंट बनेगा। अगली न्यूज़ है Policy Bazaar has launched its latest brand campaign featuring actor Pankaj Tripathi. Pankaj Tripathi आप ऑब्वियस आप सबको ही जानते हैं, बिहार से बिलोंग करते हैं पंकज त्रिपाठी, और इन्हीं को पॉलिसी बाजार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है अपने एक कैंपेन के लिए। और कैंपेन जो कि टर्म लाइफ इंश्योरेंस को के बारे में अवेयरनेस बढ़ाता है, तो इसी टर्म लाइफ इंश्योरेंस की अवेयरनेस बढ़ाने के लिए इसी कैंपेन में इनका as a brand ambassador appoint किया गया है पंकज त्रिपाठी का। तो याद रखिए पॉलिसी बाजार जो कि एक ऑनलाइन इंश्योरेंस मार्केट प्लेस है, ऑनलाइन इंश्योरेंस मार्केट प्लेस। अगली न्यूज़ है world zoonosis day is annually observes observed across the globe on six of July. हर साल को 6 जुलाई, हर साल 6 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड जूनोसिस डे। और वर्ल्ड जूनोसिस डे का मकसद यह है कि जो जूनोटिक डिजीजेज होती है, जैसे कोरोना जूनोटिक डिजीज थी, तो इन डिजीज़ को, इन डिजीज़ के बारे में अवेयरनेस बढ़ाने के लिए ये दिन मनाया जाता है। वह बीमारी जो एनिमल से ह्यूमंस में आती है, एनिमल से ह्यूमंस में आती है, उन बीमारियों के बारे में अवेयरनेस बढ़ाना इसका मेन पर्पज़ है। सिक्स जुलाई को चूज़ करने का रीज़न ये है कि सिक्स जुलाई ऑफ 1885 को पहली बार इंडिया के लिए रेबीज़ वैक्सीन बनी थी। पहली रेबीज़ वैक्सीन कब बनी थी? सिक्स ऑफ जुलाई 1885 को। और बनाने वाले कौन बायोलॉजिस्ट थे? लुइस पोस्चर। लुइस पोस्चर इन्हीं के द्वारा यह वैक्सीन बनाई गई थी और इन्हीं के इस इन्वेंशन, इस डिस्कवरी के लिए ये दिन मनाया जाता है, वर्ल्ड जूनोसिस डे। अगली न्यूज़ है freedom fighter Padmashri award winner या recipient P P Gopinathan Nair. P P Gopinathan Nair passed away recently. इनका निधन हो गया है पीपी गोपीनाथन नायर का, और इन्हें पद्मश्री अवार्ड दिया गया था 2016 में। इनका नाम याद रखिए और इनका फील्ड याद रखिए, ये फ्रीडम फाइटर है। केरला में इनका जन्म हुआ था, केरला से बिलोंग करते हैं। तो यह था आज का एट्थ ऑफ जुलाई का current affairs. अब मिलते हैं नाइन्थ ऑफ क्लास के, नाइन्थ ऑफ क्लास की, नाइन्थ ऑफ जुलाई की क्लास में। तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए।